एड्स के बारे में मैं आपको बताऊंगा। तो एड्स क्या चीज़ है, देखो इसकी जो सबसे पहले जो प्रॉपर और फुल नेम है इसका एक्वायर इम्यून डिफिशिएंसी सिंड्रोम, इसका प्रॉपर नेम है इसका ना फुल। तो ये एक बेसिकली डिज़ीज़ है, बीमारी है, ठीक है, और ये आपकी बॉडी के अंदर होती है, ठीक है ना। जैसे कि आम सारी चीज़ें बीमारी होती है ना, तो ये एक बीमारी हो जाती है। और वो क्यों होती है, क्योंकि बेसिकली ये जो है वो वायरस की वजह से होती है। जैसे कि कोरोना है, आपको कहते हैं कोविड हो गया, कोविड नाइन्टीन हो गया, तो कैसे हो गया, किस वजह से हो गया, तो उसका कॉज ये लिखा हुआ है नीचे। और आपको पता है कोरोना जो है वो कोविड नाइन्टीन की वजह से होता है, वो भी एक वायरस है। तो अगर मैं बात करूँ एड्स की, जो कि जो बीमारी है, और ये किसकी वजह से होती है, ये होती है एच I VIRUS की वजह से। अब ये एच I we क्या है, तो देखो एच I we ये इसका है immune human immune deficiency virus, यानी कि आप इसके नाम से ही ज़ाहिर कर सकते हैं कि इम्यून सिस्टम आ रहा है। तो इसका मतलब इम्यून डिफिशिएंसी यानी कि ये इम्यून सिस्टम को जाके डायरेक्टली क्या करेगा, इफ़ेक्ट करेगा। तो अब ये तो होता है भाई एच I we से, इतना तो हमें पता लग गया। अब देखते हैं कि भाई ये जो है वो आता कैसे है हमारी बॉडी के अंदर, ठीक है ना। तो इसका अब हमें ट्रांसमिशन देखना है। अब देखो पेपर में है तो आप इस तरीके से लिख सकते हो, ठीक है, और कुछ नहीं समझ में आया तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो, ठीक है ना। बाकी आपको लिखना ऐसा ही है और समझा रहा हूँ जिस तरह, बहुत मज़ा आएगा आपको पढ़ने में। तो ट्रांसमिशन इसका मतलब ये इंटर कैसे होता है हमारी बॉडी में, H I V only survive in the body by any fluids, यानी कि इसका मतलब आपकी बॉडी के अंदर ये सिर्फ और सिर्फ एक लिक्विड की शक्ल के अंदर, यानी यानी कि कोई भी फ्लूइड उसके अंदर ये ज़िंदा रहता है। इसको फ्लूइड से बाहर निकाल दो मर जाएगा ये, ठीक है। तो फ्लूइड कितने टाइप के होते हैं हमारी बॉडी के अंदर, एक होता है ब्लड और एक होता है सीमन, ठीक है। तो या तो ये ब्लड के अंदर ज़िंदा रहेगा या ये सीमन के अंदर ज़िंदा रहेगा, ठीक है। तो दो चीज़ें जो हैं ये M C Qs point of view से पूछी जा सकती हैं, तो इसको आप नोट डाउन करें। अब चार जो होते हैं बेसिकली इसके ट्रांसमिशन के कॉज हो सकते हैं मेन मेन। पहला जो मैंने 80 परसेंट चांस लिखा है, यानी कि 80 परसेंट जो होता है एड्स जो फैलता है वो सेक्सुअल कॉन्टैक्ट से फैलता है, ठीक है ना। तो ये जो इसका मेन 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 कॉज है, ठीक है ना, तो ये 80 परसेंट जो होता है वो इसी से फैलता है। दूसरी चीज़ है ब्लड ट्रांसफ़र। अब ब्लड आप देखें किसी को डोनेट वगैरह करते हैं तो उसके अंदर ज़ाहिर सी बात है फ्लूइड के अंदर जैसे कि मैंने बताया ये वायरस ज़िंदा रहता है, तो वो एक दूसरे से लग सकता है। जैसे कि किसी का एक्सीडेंट हो गया, ठीक है, तो उसको जो है वो ब्लड की कमी हो गई, या वो उसको जब हम न्यू ब्लड देंगे तो उसके अंदर क्या पता जिससे हम उसका ब्लड ले रहे हैं और उसके अंदर जो डाल रहे हैं उसके अंदर ब्लड, तो हो सकता है वो साला एड्स का पेशेंट हो, ठीक है। तो उस एड के पेशेंट को हमने किसी एड मतलब बेचारे को हमने ट्रांसफ़र करा दिया तो उसको एड हो गया, तो इसलिए ब्लड ट्रांसफ़र से भी आ सकता है। तीसरी चीज़ by reuse of syringes. अब सिरिंजेस का हम जो है वो दोबारा मतलब किसी एक इंसान का हमने खून निकाला, फॉर एग्जांपल एक ही सिरिंज, ये समझ लो ये सिरिंज है, अब ये मेरा खून निकल गया, इसके अंदर खून आ गया, अब ये मैंने जो है वो उसको साफ़ किया और किसी दूसरे इंसान को इसी से जो है वो खून इंजेक्ट कर दिया, यानी कि रीयूज़ हो गया यहाँ पर ना। तो अब क्या पता ये इस मतलब जहाँ से मतलब मैंने इंसर्ट किया वहाँ से कोई ऐसा बैक्टीरिया या फिर ऐसा वायरस यहाँ पर एचआईवी वायरस यहाँ पर आ गया हो, जो कि फिर हम जिसको मैंने दूसरे को अगर लगाया तो वो दूसरे के अंदर चला गया। ठीक है तो ये जो होती है बाय रीयूज ऑफ सिरिंजेस से भी आ सकता है। चौथी चीज़ जो होती है वो होती है मदर टू चाइल्ड। अब ज़ाहिर सी बात है मदर से चाइल्ड के अंदर आता है, ठीक है ना, यानी कि जब बच्चा जो होता है वो मदर की बॉडी में होता है तो फिर उसके प्लेसेंटा के ज़रिए जब वो खाना वगैरह जो सप्लाई हो रहा होता है एम्ब्रियो को, तो उसके ज़रिए भी बाय द इनहेरिटेंस के ज़रिए एड्स का जो वायरस होता है वो मदर टू बेबी आ सकता है। ठीक है, तो ये चार चीज़ें हैं और इसके अंदर मज़े का एम सी क्यूज़ वो ये है कि एटी परसेंट जो होता है वो इस चीज़ से फैल रहा होता है। अब देखो ये जो है वो सिम्टम्स के आ गए हैं, तो सिम्टम्स से क्या मुराद, अलामत क्या क्या इसकी होती हैं, यानी कि अगर आ, किसी को जो है वो वायरस ये होगा तो उसको पता कैसे चलेगा कि ये वायरस उसको हो गया। पहली जो निशानी जो शो होगी उसके बॉडी के अंदर फ्लू लाइक इलनेस होगी, इसको फ्लू हो जाएगा, ठीक है, बीमार पड़ जाएगा वो। दूसरा उसका इम्यून सिस्टम वीक पड़ जाएगा बिल्कुल, यानी कि कोई भी बैक्टीरिया वगैरह उसके अंदर घुस गया तो भाई वो इतना डैमेज कर जाएगा उसको जिसकी कोई हद नहीं है। तीसरा स्किन कैंसर उसको हो सकता है, ठीक है, ये अलामत बता रहा हूँ। और ये मज़े का M C Q, M C Qs में बहुत दफ़ा पूछा जाता है कि स्किन कैंसर को हम क्या कहते हैं, तो उसको कहते हैं कपोसिस सरकोमा, बायोलॉजिकल टर्म में कपोसिस सरकोमा का जो है समझ लो एक तरह से याद करने के लिए आप समझ लो इसका दूसरा नाम स्किन कैंसर है, ठीक है, बस इतना समझ लो। चौथी चीज़ जो होती है वो effects on brain cell, brain cell के ऊपर भी ये क्या करता है, इफेक्ट कर सकता है। पांचवी चीज़ लॉस ऑफ मेमोरी, आपको भूलने की बीमारी हो सकती है अगर आपको एड्स हो जाए। अब कंट्रोल की बात करते हैं कि भाई अगर ये हो गया तो क्या करें, इसका मतलब क्या हाल है। तो कंट्रोल इसके अंदर कुछ जो होते हैं डॉक्टर वो मेडिसिन लिख देते हैं क्या कि वो कंट्रोल हो जाए। देखो तो इसके अंदर जो है वो तीन मेडिसिन होती हैं, एक होती है एग्जोडो थाइमिडिन, राइबिवेरिन और सुमारिन, ठीक है। तो ये तीन मेडिसिन आप याद कर लो for the M C Qs point of view. तीनों मेडिसिन जो है वो तीनों से कोई भी जो है वो डॉक्टर लिख सकता है। लेकिन एक मज़े की बात मैं बताऊँ इस एड्स की, वो ये है कि इस वायरस की अभी कोई भी वैक्सीनेशन अभी तक इस मार्केट में नहीं आई है, ठीक है। ये बहुत ही अजीब व गरीब बात है, जैसे कि कोरोना, क्योंकि ज़ाहिर सी बात है वैक्सीनेशन के लिए टाइम चाहिए होता है, और लेकिन जब कोरोना आया दुनिया में तो कोरोना बहुत तेज़ी से फैल रहा था, हमें फ़ौरन जो होती है उसकी मेडिसिन रिक्वायर्ड थी, ठीक है ना। लेकिन क्योंकि ज़ाहिर है अब कुछ पता नहीं है कि जिसको अब हम कोरोना की ये जो वैक्सीनेशन हुई है अब वो आगे जाके क्या इसके असरात हो सकते हैं चार साल बाद, पाँच साल बाद, क्योंकि ज़ाहिर सी बात है अभी इसको इतना टाइम हुआ नहीं है, हमें जल्द से जल्द कुछ ना कुछ जो था वो चीज़ चाहिए थी, तो वैक्सीनेशन जो थी वो आ गई। लेकिन इस वैक्सीनेशन को टाइम लगता है, चार से पाँच साल लगते हैं किसी मतलब इंसान के बॉडी में इंजेक्ट करने से पहले। हम इस पर एनिमल्स पे एक्सपेरिमेंट करते हैं, लेकिन हमारे पास इतना टाइम नहीं था कि हम एनिमल्स पे एक्सपेरिमेंट करते हैं।
तो कोरोना की तो वैक्सीन आ गई, लेकिन इस वायरस की यानी कि एच एच I we की इस वायरस की कोई वैक्सीन नहीं आई और अभी तक कोई वैक्सीन नहीं आई। तो अगर एम सी क्यूज़ में अगर आपसे ये भी पूछा जाए कि ऐसा कौन सा वायरस है जिसकी कोई वैक्सीनेशन नहीं है, तो आप सिंपल जवाब देंगे एड्स ऐसा वायरस है जिसकी कोई भी वैक्सीनेशन नहीं है और ये नहायत ही ख़तरे की अलामत है कि इसकी कोई भी वैक्सीनेशन नहीं है। तो उम्मीद है कि ये आज का लेक्चर आपको पसंद आया होगा और कोई भी क्वेश्चन हो आप जो है वो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं।